हाय गाइस तो बात करेंगे पिछले हफ्ते के पीएनएल स्टेटमेंट की। और वीडियो नहीं आई वीकेंड पे क्योंकि I was busy दो दिन। तो अब वीडियो आ रही है, आज छुट्टी है मार्केट की, आज दशहरा ठीक है? तो हैप्पी दशहरा। दूसरी बात नीचे टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम फॉलो कर लो क्योंकि ज़्यादातर अपडेट्स यहाँ पर होती है, ज़्यादा तेज़। और कई लोग बोल रहे थे कि आप वो नहीं डाल रहे लाइव ट्रेडिंग वीडियोस, तो मैं रिकॉर्ड नहीं कर रहा था। लास्ट मैंने वीडियो रिकॉर्ड करी है कल, क्योंकि कल कुछ सिखाने को था तो मैंने रिकॉर्ड कर दी। बट अगर आपको पीएनएल वगैरह देखना होता है तो वो Twitter पे आ, हर रोज़ थ्री थर्टी के बाद सेंसिबल वेरीफाइड अपने आप डाल देता हूँ मैं, ठीक है। तो प्रॉफिट हो या लॉस हो रिगार्डलेस वो आ जाता है, क्योंकि भाई पैसे मेरे हैं, मेरा यहाँ प्रॉफिट दिखाने से या, या लॉस दिखाने से मेरा घर नहीं चलता, तो मेरे को इतना फ़र्क पड़ता नहीं कुछ भी हो लॉस या प्रॉफिट, ठीक है। ऑल दो ज्ञान बहुत मिलता है लॉस वाले दिन, बट तो लास्ट वीक का देखेंगे और फिर मैं कुछ आपको साइकोलॉजी के लिए कुछ समझाना सिखाना भी चाहता हूँ, ठीक है। तो पूरी वीडियो देखना। देखो पंद्रह से ट्वेंटी फर्स्ट, ठीक है, बेकारी वीक था। We close at about twenty five thousand के लॉस पे। अब आप देख रहे हो इसमें सोलह हज़ार तो चार्जेस ही हैं, ठीक है, और पच्चीस हज़ार का loss is only one one point two five percent. तो ये लॉस चल रहा है one point two five percent का, जो कि शुरू हो गया था पहले दिन से ही, ठीक है। उसके बाद कवरिंग करी बट कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा। ओवरऑल चार्जेस बहुत ज़्यादा है क्योंकि एनवायर जो विक्स का एनवायरनमेंट है, विक्स बहुत कम है। अगर आप में से कोई ऑप्शन ट्रेड करता है तो उसको पता है कि जो मार्केट में मूवमेंट्स आ रही हैं अभी वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है यूजुअली जो हम ट्रेड करते हैं। जैसे अगर हम ये देखो 450 की पुट कंसिडर कर लेते हैं, ठीक है। अगर ये चार्ट दिखाएगा नहीं, बट आप लास्ट में जाके देख सकते हो, मैंने आपको एक्सप्लेन करेगी कि जो प्राइस की मूवमेंट्स चल रही हैं वो बहुत ज़्यादा ही डिफरेंट चल रही हैं अभी, जैसा हुआ नहीं कभी वैसा कुछ हो रहा है, ठीक है। और अगर हम पूरा महीना देखें अभी तक ट्वेंटी फर्स्ट तक, क्योंकि हमें ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस हफ्ते की, तो we were down about two point five percent, ठीक है, फिफ्टी वन थाउजेंड का लॉस। अब बहुत लोग घबरा जाते हैं ये लॉस देखकर कि लॉस भी होता है, भाई ट्रेडिंग करने आए हो तो लॉस तो होगा, प्रॉफिट होता है वैसे लॉस भी होता है। अब ये लॉस कोई बहुत बड़ा लॉस नहीं है, सिर्फ 2.5% का है, तो 2.5% मेरे हिसाब से कोई बहुत बड़ा ड्रॉडाउन होता नहीं, इतना लॉस आना तो काफ़ी बेसिक्स है। अगर आप देखो तो नेट रियलाइज तो सिर्फ हाफ अ परसेंट ही है। मेनली जहाँ मैंने इस महीना गलती की है वो है ओवर ट्रेडिंग बहुत ज़्यादा की है। ओवर ट्रेडिंग से मतलब ये नहीं कि पोजीशन ज़्यादा, ओवर ट्रेडिंग से मतलब ओवर एडजस्टमेंट करिए पोजीशंस को, तो कहीं ना कहीं it backfired a lot, but कोई नहीं, इसमें बेसिकली एक दो दिन थे, जैसे ये वाला दिन था फोर्टी वन थाउज़ेंड का, ठीक है, फिर उसके बाद ये वाला दिन था ट्वेंटी थाउज़ेंड का, तो ये दो तीन दिन मेरे को बहुत भारी पड़ गए, ठीक है। बट कोई नहीं, पार्ट है ट्रेडिंग का, अगर गलती करोगे नहीं तो कुछ सीखोगे नहीं। और ये सारी गलतियाँ, मतलब ये तीन हफ्तों के बाद मैंने I think stock mock पे इस वीकेंड फ्राइडे को मंडे को मिलाकर कम से कम सात आठ घंटे कुछ नई चीज़ें ट्राई करी हैं और उसी का रिजल्ट कह लो या कुछ कह लो, बट मंडे को मैंने बहुत ही अच्छी ट्रेडिंग करी, राइट टाइम पे एग्जिट्स ली, वेट करा, एंट्रीज का वेट करा और काफ़ी पेशेंटली ट्रेड करा। तीन चार घंटे पूरा दिन खाली बैठा रहा है, जब तक मूव नहीं आया तब तक फोमो नहीं आने दिया। बाकी पूरा महीना मैंने फोमो में ट्रेड करा है, बेकार ट्रेड करा है, बट फॉर्चुनेटली मैंने मंडे को काफ़ी अच्छा ट्रेड करा। और अब अगर हम देखें महीना तो we are only down about one point five percent. तो 1.5% का लॉस तो कुछ भी नहीं होता। अगर अगले तीन दिन मेरे बढ़िया चले गए मैं इसको कवर कर दूंगा 1.5% को। और अभी तक पूरे फाइनेंशियल ईयर में कोई महीना लॉस में नहीं गया, तो कोशिश करेंगे अक्टूबर भी लॉस में ना जाए। बाकी जैसे भाई भगवान की इच्छा हो, अगर लॉस में भी जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जब तक लॉस छोटा होगा तब तक मुझे दुख नहीं होता। बट I need to, हमें कुछ चेंजेस लाने पड़ेंगे अपनी ट्रेडिंग में और फोमो को सबसे ज़्यादा हटाना पड़ेगा। फोमो इंट्राडे बहुत भारी पड़ रहा है, इंट्राडे के मूव्स काफ़ी अलग से आ रहे हैं, तो देखते हैं क्या होगा। बाकी इन ऑल ऑनेस्टी ये पीएनएल कोई झूठ नहीं है, साफ सीधा लॉस है तो लॉस, प्रॉफिट होता तो प्रॉफिट, कुछ कहने को नहीं है। ठीक है, thank you.